Hello friend, welcome to my channel Namita kitchen corner. मैं नमिता और आज मैं आप लोग के साथ भेज चीला की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। भेज चीला खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत सी सब्जियाँ इसमें डली होती हैं, उसकी वजह से ये हेल्दी भी बहुत होता है। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। चिला बनाने के लिए हमने ये एक कप बेसन लिया है चने दाल का। इसमें हम एक चौथाई चम्मच छोटी चम्मच से jeera powder डाल देंगे और आधी चम्मच dhaniya powder डालेंगे। थोड़ी सी इसमें हम हल्दी भी डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच से कम लिया है हमने हल्दी। और उसके बाद हम इसमें थोड़े से लाल मिर्च भी डाल देंगे। ये आधी छोटी चम्मच हमने लाल मिर्च डाला है, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लें। उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे, एक दो पिंच, और एक दो पिंच ही हम इसमें hing डाल देंगे। और hing डालने के बाद हम इसमें hari mirch काट के डाल देंगे। एक hari mirch हमने यहाँ पे काट के डाला है, आप इसे भी अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और आधी चम्मच हम ये adarak को काट के डाले हैं, बहुत ही बारीक बारीक काटा है। सभी सब्जियों को भी हम इसमें बहुत बारीक बारीक काट के लेंगे। और एक दो चम्मच ही सब्जियों को भी लिया है। तो यह हमने दो चम्मच tamatar डाला है और ये दो तीन चम्मच pyaj है, बारीक कटा हुआ है। सब्जियों को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और जो भी सब्जियां आपको पसंद है वो इसमें ऐड कर सकते हैं। यह हमने थोड़े से फूल गोभी को भी कद्दूकस करके डाल दिया है और ये capsicum है, बारीक बारीक काट लिया है। बारीक बारीक काटेंगे सब्जियां तो बहुत ही अच्छे से पक जाएंगी। और ये हमने beans डाला और अभी हमने gajar डाल दिया है और सभी को डालकर हम अच्छे से एक बार मिला लेंगे। उसके बाद थोड़ा थोड़ा pani डालकर हम इसका घोल बनाकर तैयार करेंगे। इस बैटर को बनाने में हमें कोई भी सावधानी की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि हमने इसमें सब्जियां डाली हैं तो बिल्कुल भी इसमें गुठलियां नहीं पड़ती हैं। बहुत ही आसानी से ये अच्छा घोल बनकर तैयार हो जाता है। अभी ये बैटर जो है बहुत गाढ़ा लग रहा है। इस तरीके का बैटर से हम अगर चीला बनाएंगे तो अच्छे से फैलेगा नहीं, तो हम इसमें थोड़ा सा pani और डाल देते हैं। तो pani डालकर मिला लेते हैं। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार namak डाल देंगे। तो अभी हमने इसमें namak डाल दिया है स्वाद अनुसार, डालकर मिला लेते हैं। और अब हम इसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई dhaniya patti डाल देते हैं, इसे भी डालकर मिला लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी ही कंसिस्टेंसी वाली हमें बैटर चाहिए चीला बनाने के लिए। तो चलिए अब हम चीला बनाना इसका स्टार्ट करते हैं। गैस ऑन करके तवा को रख देते हैं और इसके ऊपर हम थोड़ा सा tel डाल देते हैं। रिफाइन ऑयल हमने डाला है, कोई भी आप कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। एक दो चम्मच छोटी चम्मच से डाल देते हैं और उसके बाद इसे गर्म होने देते हैं। तो अब ये जो तवा है वो अच्छे से गर्म हो गई है। अब हम गैस के फ्लेम को लो कर देते हैं, क्योंकि हमें लो फ्लेम पर ही चिला फैलाना होता है। हाई फ्लेम करके बैटर डालेंगे तो वो अच्छे से फैलेगा नहीं, कुक होने लगता है तुरंत, इसलिए हम इसे लो करके अच्छे से फैला लेंगे। और बहुत ज़्यादा इसे हमें पतला नहीं फैलाना है, सब्जियां डाली हैं हमने ना, थोड़ा सा मोटा रखेंगे और इसे एक साइड से कुक होने देंगे। जब ये एक साइड से कुक हो जाता है तब इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा। तो आप इसे पलट दें। पलट देने के बाद हम इसे दूसरे साइड से भी सेक लेंगे। दूसरे साइड से जब ये तवा छोड़ दे तब हम दोनों साइड से इसे पलट पलट कर गोल्डन होने तक सेक लेंगे। ये देखिए इसी तरीके से दोनों साइड से हमने इसे गोल्डन कर लेना है। और उसके बाद जब ये गोल्डन हो जाएगा तो इसे हम तवे से उतार देंगे और बाकी बचे हुए जो हमारे हैं उन्हें भी हम इसी तरीके से सेक लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं ये अच्छा सा गोल्डन हो गया है और अब हम इसे तवा पर से हटा देते हैं। और दूसरा डालने के लिए भी हम तवा के फ्लेम को पहले लो कर देंगे। इसे सेकते वक्त हमने मीडियम कर दिया था या फिर बीच में हाई भी कर सकते हैं। तो सेम प्रोसेस में हम सारे को बना लेंगे। बहुत टेस्टी लगता है ये। सब्जियां जो है इसमें कि बहुत ही अच्छी क्रंची लगती हैं। तो ये हमने सभी चिला को बनाकर तैयार कर लिया है। आप इसे टोमेटो सॉस के साथ या फिर धनिया की खट्टी मीठी चटनी या फिर आपको जिस किस चीज़ के साथ खाना पसंद है आप इसे खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो रेसिपी को लाइक, शेयर और कमेंट करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।